Five, four, three, two, one. आजादी से पहले भारत की आर्थिक स्थिति बड़ी दयनीय थी। यहाँ विकास की धारा उन्नीस सौ इक्यावन से विधिवत एवं एक फ्रेमवर्क के तहत शुरू हुआ। देश के आर्थिक विकास को लेकर तमाम तरह की योजनाएँ बनाई गईं। विगत सत्तर सालों में भारत ने प्रत्येक क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रगति की है। आजादी के बाद से भारत ने सभी क्षेत्रों में खुद को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में सार्थक कदम उठाए हैं। आधुनिक तकनीक तथा अपने संसाधनों के संतुलित उपयोग के जरिए नई संभावनाओं को भी तराशा है। कृषि तथा औद्योगिक में साठ के दशक में शुरू हुई हरित क्रांति ने तेजी से खाद्यान्न के क्षेत्र में हमने आत्मनिर्भरता हासिल की। शिक्षा में नवाचार, प्रशिक्षण की व्यवस्था एवं आधुनिक स्तर के विद्यालय, महाविद्यालय स्थापित कर शिक्षा के शिक्षा में भी पर्याप्त ऊंचाइयों तक पहुंचे। विज्ञान और तकनीकी और सदुपयोग से हमने डिजिटल भारत जैसे अभियानों से प्रत्येक गाँव के व्यक्ति तक आधुनिक संचार की सुख सुविधाएँ प्रदान की हैं। आज चिकित्सा के आयुर्वेदिक व होम्योपैथी की बेहतरीन चिकित्सा पद्धतियाँ हमारे देश में हैं। आजादी के बाद से ही भारत के विकास की धारा गाँव से शुरू की गई। गाँवों को भारत की आत्मा कहा गया है। इस कारण अपने संसाधनों का उपयोग गाँवों में भी उसी स्तर पर किया गया है। विकास की आवश्यकता स्वतंत्रता के समय हमारा देश पिछड़े देशों में गिना जाता था। धीरे धीरे हमने विकास की सीढ़ियों को चढ़ते विकासशील राष्ट्र के रूप में अपनी पहचान बनाई तथा आज भारत विश्व की महाशक्ति के रूप में तेजी से उभर रहा है। ऐसा नहीं है कि हमने विकास के समस्त आयाम प्राप्त कर लिए हैं। अभी भी कई ऐसे क्षेत्र हैं जो विकास से अछूते रहे हैं। देश के अधिकतर संसाधनों का स्वामित्व आज भी मुट्ठी भर लोगों के पास है। देश की बहुसंख्यक आबादी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने के लिए मजबूर है। देश में कई ऐसे क्षेत्र भी हैं जहां आज भी लोग भुखमरी के शिकार हैं। अतः विश्व की महाशक्ति हम तभी बन पाएंगे जब हमारे देश का प्रत्येक व्यक्ति सुख संपन्न हो।
भारत के विकास के लिए अभी भी बहुत से काम किए जाने की आवश्यकता है। दबे कुचले समाज को आज भी मुख्यधारा में लाना बाकी है। भारत के संसाधनों पर प्रत्येक नागरिक का हक है, इसलिए विकेंद्रीकरण की महत्ती आवश्यकता है। सेल्फ रिस्पेक्ट अर्थात आत्मसम्मान मानव को पशुओं से अलग करती है। इसी भावना के चलते व्यक्ति को श्रेष्ठ होने का एहसास कराती है। भारतीय संस्कृति एवं हमारे अतीत में यह भावना कूट कूट कर भरी थी, मगर एक बड़े अंधकारमय दौर में भारत की जनता ने न सिर्फ़ आत्मसम्मान को खोया, बल्कि अपने आत्मविश्वास को भी जीर्ण कर दिया। विदेशी आक्रांताओं के शासन के चलते भारतीयों में हीन भावना को जन्म दिया। आज़ादी के बाद फिर से आत्मसम्मान को जगाने का समय है। हमें अपने विश्वास तथा सम्मान की फिर से बहाली करनी होगी, तभी सही मायनों में विश्व विजयी भारत के सपने को साकार कर पाएँगे।